नमस्कार दोस्तों आप सभी का आपके अपने चैनल में स्वागत है इस वीडियो में आज आप जानिये अगर आपकी आखों के चारों और काले खेरे हैं यानि कि डार्क सरकल्स हैं तो उनसे आप किस परकार आफसानी से प्राकर्तिक तरीकों से छुटकारा पाएंगे आजकल वैसे डार्क सरकल्स कई वज़ों से हो जाते हैं जैसे कि खान पान की कमी, विटामिन ए की कमी, बहुत ज़्यादा ठकावट हो जाना या फिर आपका अच्छे से नीन ना ले पाना मानसिक परिशानी अगर आपको कोई है तो उसे भी आपको डार्क सरकल्स हो सकते हैं डार्क सरकल्स चाहे किसी भी वज़े से क्यों ना हुए हों, आप डार्क सरकल्स के लिए बस एक उपाय करिए आपको डार्क सरकल्स से पूरी तरह से छुटकारा मिल जाएगा तो चलिए जान लेते हैं इस उपाय के लिए आपको किन किन चीजों की जरूरत है और किस परकार करेंगे आप सबसे पहले आप पुदीना ले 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 पुदीने की कुछ पतियां आट दस पतियां ले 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 बहुत जादा कि आपको जरूरत नहीं है आट दस पतियां काफी है इसके लिए टमाटर ले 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 इसके साथ आप एक कोटन बॉल को जरूर ले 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 आप पुद आप इसमें डालें पत्तियों के साथ ही आप एक टमाटर ले लें छोटा से टमाटर काफी है इसके लिए इस टमाटर को काट कर आप इसमें पेस्ट बना लें जैसे कि मैं बनाने जा रहे हैं आप अपनी सुईधा के नुसार मिक्षर भी इस्तमाल कर सकती है अगर आपकी घर पर मिक्षर है तो आप उससे भी इसका पेस्ट त्यार कर सकती है यह देखिए मैं पेस्ट बना रही हूं तमाटर और उदीने का अब यह बन चुका है इसको आप छलनी की सहयता से छान के इसका जूस निकालने इस तरीके से आप इसका जूस निकालने अब यह जूस त्यार है इस जूस निकालने अब यह जूस त्यार है जूस में आप नीबू का रस काट कर डालें आप इसमें आधा नीबू का रस निकोड़ दें जैसे की मैंने निकोड़ा है कॉटन बॉल की मदद से आप अपनी आँखों के चारो तरफ इसको लगा लें इस रस को लगाने से धीरे धीरे आपके आखों के जो काले गहरे हैं वो ठीक हो जाएंगे आपकी आखे स्वस्थ हो जाएंगी आपकी आखों में चमक भी आ जाएगी इसको आपको आदे घंटे तक लगा के रखना है उसके बाद आप नॉर्मल पानी से अपनी आखों को धोलें यह उपाय आप हफते में दो बार जरूर कर लें इससे आपको जल्दी से जल्दी काले गहरों की समस्या से छुटकारा मिल जाएगा तो दोस्तों अगर आपको यह जानकारी पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक जरूर करिए साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए ता कि उन तक भी जानकारी पहुंच सके इसके साथ ही हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना मत भूले गा ताकि आप तक हमारे दोरा कुछ ऐसे ही important tips पहुंच सकें और आप उनसे फायदा उठा सकें धन्यवाद दोस्तों